नमस्कार दोस्तों, मैं रुद्र प्रताप सिंह, आपका मैथमेटिक्स फैकल्टी, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके चैनल MasterKey पे। I hope कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे और आप इस चैनल पे नए हैं तो पहले जाके सब्सक्राइब बटन को हिट कर दें, साथ में बेल आइकन को भी हिट करना ना भूलें। तो बेटा आज के वीडियो में अपन देखने वाले हैं centroid of a triangle, आपके coordinate geometry का काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। तो आइए देखते हैं centroid of a triangle क्या होता है। तो क्या देख, डेफिनेशन क्या बोला जरा देखिए यहाँ पे, the point of intersection of the median of a triangle is called as the centroid. अब इसका क्या सर मतलब हुआ, ये क्या हुआ सर? तो सर ये बोला जा रहा है कि जो आपके ट्रायंगल का median का पॉइंट जहां पे आपस में इंटरसेक्ट करता है उसी को क्या बोलते हैं, सेंट्रोइड। ठीक है जी। अब सर ये लोचा आ गया median, ये सर median क्या होता है जरा ये समझाइए। आइए समझिए, आइए समझिए, इसीलिए तो मैं आया हूं। देखिए जरा ये median क्या होता है जरा समझिए। तो median को बेटा अपन बोलते हैं, median is a middle term of a set, middle term of a set. अब एज फॉर एग्जाम्पल जरा देखिए, अगर आपको एक सिस्टम या फिर सेट में बोलूं या आपको गिवन हो, जैसे कि आपको पहला सेट अगर एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं, वो गिवन है one comma three comma three comma six comma seven comma eight comma nine, ये आपको पहला एक सेट गिवन है या फिर बोल दो सिस्टम गिवन है। ये सेट और सिस्टम किसको बोल रहा हूं, ये पूरे को। तो अगर आप इसका, अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए इसका median क्या होगा, तो median निकालने के लिए पहला आपका स्टेप होना चाहिए कि देखना पड़ेगा कि ये जो सिस्टम आपको गिवन है या फिर ये जो सेट आपको गिवन है ये असेंडिंग ऑर्डर में गिवन है या नहीं। अब मान लीजिए यहाँ गिवन होता वन कॉमा थ्री कॉमा, यहाँ होता सेवन, यहाँ होता सिक्स, तो पहले क्या करते हैं आप सिक्स को इधर लिखते सेवन को असेंडिंग ऑर्डर में पहले इसको लिखते, फिर आपको चेक करना होता है कि इसमें कितने नंबर ऑफ टर्म है और टर्म है तो और टर्म आएंगे टोटल या फिर इवन। तो काउंट कीजिए, तो एक दो तीन चार पांच छह सात, सेवन। तो सेवन इज ऑड नंबर या even number? Sir odd number. तो ये सेट जो है कौन सा सेट है, ऑड सेट, इसको बोलेंगे ऑड सेट। ठीक है, तो दोनों चीज आपने चेक कर लिया। अब इसका median लिखना है आपको। तो median का डेफिनेशन क्या बोला मैंने, median is a middle term of an set. तो देखिए इसके मिडिल में कौन सा गिवन है, तो एक दो तीन और इधर से भी एक दो तीन, तो बीच में कौन सा आ रहा है, सिक्स, सिक्स आ रहा है ना, तो बोल देंगे कि six is a median of this set. तो median इसका क्या हो जाएगा, सिक्स। इस पूरे सिस्टम का median क्या हो जाएगा बेटा, सिक्स। तो ये ऑड के लिए था। ऑड के लिए तो आप इजीली सेलेक्ट कर सकते हो, तीन इधर से छाट दो, तीन उधर से छाट दो, अगर सेवन गिवन है तो, अगर नाइन गिवन है तो क्या करोगे, चार इधर से छाट दो, चार उधर से छाट दो, बीच वाला जो आएगा आपका क्या आ जाएगा, median. लेकिन पहली बात आपको कि सारे जो सेट होंगे वो असेंडिंग ऑर्डर में लिखने होना चाहिए। अगर आपको सेट हो जाए और वो इवन में आ जाए तो क्या करोगे सर, जरा बताइए, इवन वाले का median कैसे लिखेंगे? तो देखिए जरा, इवन अगर आपको सेट गिवन है one comma two comma three comma four comma five comma six comma eight comma nine. तो पहले देखिए ये असेंडिंग में लिखा है कि नहीं लिखा है। तो सर देखिए one two three four five six और सेवन नहीं गिवन है तो सेवन, अ, नहीं गिवन तो सिक्स के बाद एट ही आएगा, फिर एट के बाद नाइन। सर असेंडिंग में लिखा हुआ है। नंबर ऑफ टर्म कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। सर इवन, तो eight is a even number, तो इवन सेट है सर। तो सर इवन सेट का कैसे निकालें, अगर आप तीन के बाद लेते हो, तीन तीन से डिवाइड करते हो तो तीन इधर और तीन इधर, तो दो नंबर बच जाएंगे सर, चार और पांच। तो क्या सर दोनों हो जाएंगे इसके median? नहीं सर, जो आप तीन तीन पहले इधर से आप काउंट कर रहे हैं तो एक दो और तीन, ठीक है, एक दो और तीन, तो बचा कौन सा, चार और पांच, दोनों बच रहे हैं ना, तीन तीन अगर छांट दे रहे हैं तो। तो अपन क्या करेंगे कि ये दोनों नंबर को सेलेक्ट कर लेंगे इवन वाले में और दोनों नंबर का एवरेज निकाल देंगे। तो एवरेज मीन्स मतलब क्या कि दो नंबर जो है उनका सम और डिवाइडेड बाय टू, तो क्या आ जाएगा नाइन बाई टू, तो इसका क्या आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव। तो four point five is a median of this set. तो इवन के लिए ये है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आपका median क्या होता है। तो चार पॉइंट पांच यानी यहां जो वाला, यहां वाला जो नंबर होगा वही इस पूरे सेट का क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा भैया बताइए, बताइए जरा क्या हो जाएगा, median. एक बात आप ध्यान खोल के सुनिए और ध्यान से समझिए कि जो ऑड सेट गिवन होता है उसमें क्या होता है कि जो टर्म आपको गिवन होते हैं उसमें से ही आपको median लिखना होता है, और इवन वाले में आउट ऑफ this set का नंबर आ जाता है median में। अब देखिए चार पॉइंट पांच इसमें गिवन था क्या, नहीं सर, तो ये आउट ऑफ सेट ही कहलाएगा ना। और इसका median देखिए इसका सिक्स आया था क्योंकि इस सेट में ही था, तो इवन ऑड सेट का, अ, हमेशा क्या होता है, जो median होता है उसके सिस्टम में ही गिवन होता है, और इसका, अ, जो इवन का होता है ये आउटसाइड the system होता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि median क्या होता है। लेकिन सर अपना काम median से नहीं चलने वाला, यहां समझना है सर median of triangle क्या होता है। स्टैटिक्स जब पढ़ाऊंगा तो और अच्छे से बताऊंगा कि median क्या होता है, मॉड, मीन, median सब वहां आएगा। तो आइए जरा समझिए अब median of triangle. तो क्या बोल रहा है median of triangle, तो पहले तो आप एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लीजिए सर, ठीक है। अगर ट्रायंगल आपने ड्रॉ किया तो उसके तीन साइड होंगे, तो मैं मान लेता हूं ए बी और सी, तीन साइड आ गए। अब तीन साइड आ गए तो A B is a line segment, तो इसका एक मिड पॉइंट भी होगा ए बी का, उसको मान लेता हूं पी। ऐसे ही बी सी का भी एक मिड पॉइंट होगा, उसको मान लेता हूं मैं क्यू, और वैसे ही ए सी का भी एक मिड पॉइंट होता होगा, उसको मैं मान लेता हूं आर। अब जरा यहां ध्यान से सुनिएगा कि median क्या होता है, median क्या होता है, जरा ध्यान से सुनिएगा जरा यहां पे कि median of triangle क्या होता है। मैं क्या बोल रहा हूं कि जिस आप जो, जो भी आप लाइन सेगमेंट सेलेक्ट कर रहे हो, जो भी वर्टिसेस उसमें आ रहे हैं, तो मैं ए बी का अगर लाइन सेगमेंट सेलेक्ट कर रहा हूं तो उसका मिड पॉइंट है पी। अब उसके जो ए बी लाइन है उसका मिड पॉइंट पी है, और पी से ए बी जो वर्टिसेस दो गिवन है उसका अपोजिट वर्टिसेस यानी सी, यानी पी से सी तक का जो डिस्टेंस आएगा उसी को क्या बोलेंगे, median of a triangle.
तो ए बी अगर लाइन सेगमेंट सेलेक्ट कर रहा हूं तो उसका, उसका, अ, मिड पॉइंट कौन सा है बेटा, पी, और ए बी का अपोजिट वर्टिसेस कौन सा है, सी, तो उसी को क्या बोलेंगे, median. उसका क्या हो जाएगा वो, median. वैसे ही अगर मैं बालू-, बात करूं बी सी, तो बी सी का अपोजिट वर्टिसेस कौन सा है बेटा, बी सी का वर्टिसेस अपोजिट आपको दिख रहा है, ए, कौन सा, बी सी का ए, तो ए है ना, ए, तो बी और तो क्यू से ए तक का जो आपका डिस्टेंस हो जाएगा उसी को क्या बोलेंगे बेटा, बोलिए, median. और एक और आ जाएगा ऐसे ही, कौन सा, तो ए, एक और आएगा आपका कि अगर मैं बात करूं एसी वाले लाइन सेगमेंट का, तो एसी का अपोजिट वर्टिसेस बी, तो आर से लेकर, आर से लेकर और आपका बी तक का जो डिस्टेंस आएगा उसी को क्या बोलेंगे, median. और यहां पे जो तीनों वर्टिसेस एक पॉइंट पे आपस में क्या हो रहे हैं, इंटरसेक्ट हो रहे हैं, इसी पॉइंट को बोलते हैं बेटा centroid of a triangle, centroid of a triangle. अब यहां एक और बात ध्यान से सुनिए, centroid of a triangle and centre of a triangle में भी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो centre of a triangle is out, थोड़ा सा upside the centroid of a triangle. Centre of triangle थोड़ा सा ऊपर होता है किससे, centroid of a triangle से। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। अब मैं क्या बोल रहा हूं, यहां पे एक और बात सुनिए कि centroid of a triangle जो होता है, यानी सेंट्रोइड जो होता है ट्रायंगल का, वो क्या करता है, हमेशा median को two is to one ratio में डिवाइड करता है। अब सर ये कैसे, जरा समझाइए मुझे, ये कैसे हो गया, तो जरा समझिए। टोटल नंबर ऑफ, अ, median कितने होंगे एक ट्रायंगल में, एग्जैक्टली सर थ्री। कितने होंगे बेटा, three number of, three number of median in a one triangle. ठीक है सर, ठीक है सर। अब जरा सर समझाइए कि ये two is to one ratio में ही क्यों डिवाइड करता है, जरा समझिए, बिल्कुल समझिए, आपको समझना चाहिए और बिल्कुल आपका अभी अधिकार है जी समझने का। तो देखिए sir, total number of median कितना हो गया सर, थ्री। एग्जैक्टली आपको डेफिनेशन कहां मिलेगा, ये अलेवेंथ में जाके मिलेगा, मैं आपको थोड़ा सा फील करा रहा हूं, जरा समझिएगा। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि वहां पे कितने सेंटीमीटर का लाइन था बेटा बताइए, दस सेंटीमीटर वाला, आपको याद है ए बी एक लाइन सेगमेंट था और यहाँ है ए क्यू एक लाइन सेगमेंट। ए क्यू के लिए समझा रहा हूं, यहाँ पे बी आर के लिए भी आप वही यूज करोगे और पी और सी के लिए भी वही यूज करोगे, मैं ए क्यू के लिए आपको समझा देता हूं, ठीक है जी। तो ए बी एक लाइन सेगमेंट था और पी उसको डिवाइड कर रहा था, ठीक है। तो एक में मैंने पढ़ा था कि कितने नंबर्स ऑफ डिवीजन होंगे, जब आपको मिड पॉइंट नहीं बोलेगा तो सर मेनी नंबर ऑफ या फिर इन्फानाइट नंबर ऑफ बोल सकते हो कि इसका डिवीजन हो सकता है, इन्फानाइट नंबर ऑफ रेशियो में डिवीजन हो सकता है। अगर मैं बोल दिया मिड पॉइंट तो वहां सर एक ही नंबर ऑफ डिवीजन होगा, कौन कौन सा, वन रेशियो वन का। और मैं अब यहां क्या बोल रहा हूं कि आपको जो लाइन गिवन है वो तीन सेंटीमीटर का है, तो इसका डिवीजन सर किस, कितने तरीके से हो सकता है जरा बताइए मुझे।
ए और यहाँ क्यू, ठीक है। इसका डिवीजन सर क्या हो सकता है, और सेंट्रो एक दो तीन और साइड भी गिवन है आपको, तो इसका डिवीजन सर या तो वन रेस टू टू हो सकता है या फिर टू रेशियो वन हो सकता है, इससे ज्यादा हो सकता है क्या थ्री सेंटीमीटर का। अब पॉइंट वाइंट में मत जाइएगा आप, मैं एग्जैक्टली एक बात कर रहा हूं कि इसका डिवीजन कैसे हो सकता है तीन का, या फिर one raise to two divide कर दूं या फिर two raise to one divide कर दूं, क्योंकि कोऑर्डिनेट में आपका पॉइंट्स की बात नहीं होती है, ठीक है जी। पॉइंट्स में आपको आंसर नहीं आएगा, पॉइंट्स में आपकी, आपकी, आपकी बात किसी चीज को डिवाइड करोगे तो पॉइंट में थोड़ी इतना मार्क्स थोड़ी करोगे, करोगे, ये तो नेग्लेक्ट हो जाते हैं पॉइंट। तो या तो थ्री सेंटीमीटर को या, या, या तो वन रेस टू टू में या टू इज टू वन में। तो अब मेरा कहने का मतलब कि टू इज टू वन में ही सेंट्रोइड क्यों डिवाइड होता है सर, ये जरा समझाइए। मैंने क्या बोला कि सेंटर जो होता है, centre of triangle जो होता है बेटा, वो थोड़ा सा up side the centroid of a triangle होता है। तो ये साइड जो आपका होता है ये ए से ओ तक का, ए से जी तक। और मैं आपको एक और चीज बता दूं कि सेंट्रोइड को अपन कैपिटल जी से डिवाइड करते हैं, centroid of triangle को कैपिटल जी से। तो ओ, ये जो ए से जी तक का डिस्टेंस जो है आपको दिख रहा है जी से क्यू तक के डिस्टेंस से बड़ा है, तो इस साइड को टू ले लेते हैं, इस साइड को वन ले लेते हैं। तो इसीलिए हमेशा always the median of triangle, median of triangle को सेंट्रोइड जो है वो किससे डिवाइड करता है, किस रेशियो में डिवाइड करता है बेटा, टू इज टू वन में, और मिड पॉइंट किसी भी लाइन सेगमेंट को वन इज टू वन में डिवाइड करता है। तो I hope कि आपको ये थोड़ा बहुत समझ में आएगा। इलेवेंथ में आओगे ना तो और अच्छे से फील कराऊंगा जब आपको असली स्टैटिक्स में पढ़ाऊंगा वहां पे, और वहां पे आपको पता चलेगा coordinate geometry और भी क्या होता है। ये तो बहुत छोटा मोटा है। अब आता है कि to find the coordinate of a centroid of a triangle. अब इसको फाइंड कैसे करेंगे? अगर ये जी है, अब अपन पढ़ रहे हैं कोऑर्डिनेट, आपको पता है ना अपन क्या पढ़ रहे हैं बेटा, कोऑर्डिनेट। तो एस जैसे जैसे ए बी और सी, तो इसमें क्या आपको कोऑर्डिनेट पॉइंट्स गिवन होंगे, तो वैसे जी के भी कुछ कोऑर्डिनेट होंगे कि नहीं होंगे। तो मैंने मान लिया एक्स कॉमा वाई। अब देखिए बहुत ईजी है, आप खुद से भी प्रूव कर सकते हैं। आपको ए गिवन है, बी गिवन है, सी गिवन है, और डी बी और सी का क्या है, मिड पॉइंट। तो क्या आप डी का कोऑर्डिनेट नहीं लिख सकते क्या सर? बिल्कुल लिख सकते हैं, इन दोनों का एवरेज ही तो होगा। तो क्या हो जाएगा, एक्स कोऑर्डिनेट इसका हो जाएगा x two plus x three upon two, क्योंकि बीच में है, और आपका वाई कोऑर्डिनेट हो जाएगा y two plus y three upon two, क्योंकि बीच में है। तो डी का कोऑर्डिनेट पता चल गया। अब जरा बताइए, यहाँ सेक्शन फॉर्मूला सीधा सीधा लगा दीजिए। आप, आपको ए का कोऑर्डिनेट पता है, आपको डी का कोऑर्डिनेट पता है, रेशियो पता है टू इज टू वन, यानी एम और एन की वैल्यू, एम की वैल्यू दो पता है आपको, एन की वैल्यू आपको वन पता है, और आपको क्या पता है, एक्स वन पता है, एक्स टू पता है। आप मान लीजिए x one comma y one इसको, तो ये हो जाएगा आपका x two comma y two, x two comma y two की जगह ये पुट कर दीजिए, ठीक है। और आपको रेशियो भी पता है, तो क्या एक्स और वाई की वैल्यू नहीं निकाल सकते क्या सर? बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो बताइए सॉल्व करके क्या होगा, मैं नहीं सॉल्व करूंगा, आप बताएंगे। सॉल्व कीजिए जरा जल्दी से अपनी कॉपी में, जल्दी जल्दी बताइए इसका आंसर क्या होगा। I wait.
हाँ जी, तो जी का कोऑर्डिनेट निकालना था आपको, यानी एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी थी। तो मैंने क्या कर दिया, सेक्शन फॉर्मूला लगा दिया। तो x is equal to m into x two plus n into x one upon m plus n, y is equal to m into y two plus n, n into y one upon m plus n. तो x is equal to two into m की वैल्यू आपको टू गिवन थी, एक्स टू की जगह पे आपको x two plus x three upon two आपका था, तो टू से two cancel out, plus, plus one into x one, x one की जगह एक्स वन ही था, upon two plus one m plus n, ठीक है। Y is equal to वैसे ही सेम टू इंटू आपका एम की value two, y two plus y three आपको वाई टू गिवन था अपॉन टू, तो टू से टू कैंसिल कर दिया अप-, अपन ने, और plus one into y one की जगह वन, वाई वन ही था, तो टू और नीचे एम प्लस एन यानी टू प्लस वन। तो x की वैल्यू वहां से आ गई आपकी x two plus x three plus x one upon three, और y की वैल्यू आ गई आपकी y two plus y three plus, y one, y two plus y three plus y one upon three, ठीक है जी। और मैंने इसको क्या कर दिया, सीधे फॉर्मेट में लिख दिया, तो x is equal to x one plus x two plus x three upon three और y is equal to y one plus y two plus y three upon three. तो g का जो कोऑर्डिनेट आप निकाल सकते हो वो क्या हो जाएगा, x की अगर निकालना है तो x का कोऑर्डिनेट आपका हो जाएगा x plus, x one plus x two plus x three upon three, और y का कोऑर्डिनेट आपका हो जाएगा y one plus y two plus y three upon three. ऐसे ही आपसे अब इस पे क्वेश्चन क्या पूछेगा, एंड हो गया आपका यहाँ पे centroid of a triangle. तो आपसे आप क्वेश्चन क्या पूछेगा, कभी ये नोन कर देगा आपको, इनमें से कोई अननोन कर देगा और क्या, या फिर इसमें से कोई अननोन कर देगा वाई वन वाई टू और वाई थ्री में से, और, अ, आपको, अ, वाई की वैल्यू दे देगा, बाकी सब कर देगा। तो जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो और अच्छे से फील कराऊंगा कि सेंट्रोइड पे क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं। तो I hope कि आपको ये median centro, uh, median of triangle, centroid of a triangle काफी अच्छे से समझ में आया। तो प्लीज कमेंट बॉक्स में आप अपना कमेंट, अपना प्यार, अपना सपोर्ट हमें दिखाएं, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करें, अपने दोस्तों को बोले कि हमारे MasterKey के साथ जुड़ें और मिलकर पढ़ेंगे, मिलकर आगे बढ़ेंगे यार। Thank you so much. मैं भी आपके लिए फ्री में काम कर रहा हूँ, आप भी मेरे लिए फ्री में काम करिए, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर बढ़वाइए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा आप प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और रोज़ मेरा mathematics की क्लासेस 7:45 पी एम पे लाइव होगा, थोड़ी देर के लिए प्रीमियम चलेगा उसका, तो प्लीज़ उस लाइव, अ, अ, क्लास को अटेंड करें ताकि मैं उस टाइम आपको कोई डाउट हो तो वहाँ बता सकूँ। तो इस पे क्वेश्चन ऐसे जब करेंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा। अभी के लिए इतना ही, thank you so much, जय हिंद, जय भारत।